So hey you what is up guys, तो कैसे हैं आप लोग। सो गाइस, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीटीटी 2022 के जो टू ईयर बीएड वाले जो स्टूडेंट है जो कि वेट कर रहे हैं भाई कि फ़ीस refund कब होगी, लेकिन उससे पहले इन्होंने क्या इनकी सेकंड counseling स्टार्ट कर दी है, फिर बोले तो फाइनल counseling स्टार्ट कर दी है। अब ये फाइनल counseling किस तरीके से आपको क्या-क्या स्टेप करने हैं, साथ में किन विद्यार्थियों के लिए है, क्या ये नए विद्यार्थी ज्वाइन कर सकते हैं या पुराने वाले 5000 का चालान दोबारा देना पड़ेगा, क्या है, सब डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना किसी स्किप के एंड तक देख लेना, और अगर साथ में अगर आप चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं, यहाँ पर आप अच्छी तरीके से स्क्रीन पर देख सकते हो, एक सेकेंड पर आप देख सकते हो स्क्रीन पर जो 5000 है ना, ठीक है, जो 5000, अ, जो ये सेकंड counseling या अंतिम counseling ये कौन करवा सकता है, ये वो करवा सकते हैं जिन्होंने फर्स्ट counseling में 5000 रुपये दिए हैं, ठीक है, चालान कटवा दिया या फिर पहले counseling करवा दी, तो वो स्टूडेंट ये लास्ट वाली counseling में भाग ले सकते हैं। कोई नया स्टूडेंट नहीं ले सकता जिन्होंने, अ, अभी तक रजिस्ट्रेशन वगैरह नहीं करवा रखा है। तो ऑलरेडी जिन्होंने रजिस्ट्रेशन करवा रखा है तो वो इस जो counseling है इसमें भाग ले सकता है। 5 से 7 तक आपको क्या है मिला है, college भरने का जो ऑप्शन मिला है, केवल college भरने का मिला है। ऐसा नहीं है कि, अ, रजिस्ट्रेशन करो 5000 चालान दो फिर college भरो, नहीं, डायरेक्ट college भरने का मिल चुका है। जिन स्टूडेंटों ने 5000 ऑलरेडी दे रखे हैं तो उनको 8 तारीख को college मिल जाएगा, ठीक है। 8 तारीख को allotment letter वगैरह जारी हो जाएगा आपको, और 9 से 12, अ, आपको फीस जमा करानी है, फिर 9 से 13 तक आपको जो रिपोर्ट वगैरह करानी है। अब देखो कौन कौन से कॉलेजों में कौन कौन सी सीट खाली है, आप देख लेते हो, ये मैं बता देता हूँ, उस हिसाब से आप कट ऑफ वगैरह भी देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रीन पर, यहाँ पर जो बैंकेट college list यानी कि जो college जिनमें सीट खाली है, तो इस पर क्लिक करके वो आप आसानी से पता लगा सकते हो। अब यहाँ पे आज से स्टार्ट हो चुका है, जिन्होंने counseling कराई है तो वो फिल college चॉइस या फिर अपडेट अपनी college चॉइस को अपडेट कर सकते हैं। जिन्होंने पहले ही भरी थी, चेंज करना चाहो तो चेंज कर लेना, क्योंकि जो college लिस्ट है वो तो खाली तो वो रही है ना जो अब बची है, अब वो खाली कौन कौन सी रही है वो भी हम बता ही देते हैं। रुको एक सेकेंड, स्क्रीन पर देख सकते हो, अ, यहाँ पर बांसवाड़ा, भरतपुर, चूरू, जयपुर की बहुत सारी college, झुंझुनू, मतलब ज़्यादातर सीकर, सिरोही, श्रीगंगानगर, ऑलमोस्ट सभी college खाली है, ठीक है। अब आप, अ, डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट वाइज अपनी कि भाई कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन-कौन सी सीट खाली है, तो वो आप आसानी से चेक कर सकते हो। फिर उसके बाद में आप फिल college चॉइस कर देना, अपडेट कर देना, उसके बाद में लॉक कर देना, फिर college चॉइस को प्रिंट वगैरह कर लेना। तो ये कुछ स्टेप था। अब बता दें हम refund वगैरह कब आएगा, तो refund वगैरह का भी हम बता देते हैं कि तो भाई आपका refund वगैरह होने वाला है, जो कि ये तेरह तारीख, तेरह तारीख तक तो आपको कॉलेजों में ये रिपोर्टिंग वगैरह का सिस्टम है तो रिफंड अभी तक तेरह तारीख तक तो वैसे ही नहीं आ रहा। उसके बाद में तेरह को तेरह के बाद में ये हो सकता है, ये हो सकता है कि अगर सीट खाली रही तो एक बार ये अपवर्ड मूवमेंट का ऑप्शन भी देंगे, ठीक है, पिछली बार भी दिया था, तो शायद एक बार और अपवर्ड मूवमेंट का ऑप्शन देंगे, तो ये आपका जो रिफंड का प्रोसेस है वो बीस तारीख के बाद में चालू हो सकता है, बीस तारीख के बाद में चालू हो सकता है, अभी तक अंदाज़ा यही लगाया जा रहा है। और जो अपडेट आएगी तो वो भी हम आपको टाइम टू टाइम बताते रहेंगे। साथ में जिन स्टूडेंटों को college मिल चुकी है तो वो स्कॉलरशिप का फॉर्म वगैरह लगा दे। लास्ट डेट आपको पता है थर्टी वन जनवरी है। ओके, आई होप मैंने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए होंगे स्टेप बाय स्टेप। और कोई आपके डाउट है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, हम आपको बता देंगे। कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाने वाली है, कट ऑफ कम जाने वाली है, क्योंकि आपको पता है सीट का मतलब खाली है और वैसे भी ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंटों को college मिल चुकी है, ठीक है। थोड़े बहुत स्टूडेंट रहे हैं उनको college मिल जाएगी, तो आपको college मिल जाएगी, कट ऑफ कम जाएगी। और कोई आपके डाउट है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो, या फिर व्हाट्सएप, टेले, इंस्टा के थ्रू भी आप हमें डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मिलते हैं किसी एक और वीडियो में, तब तक के लिए बाय। चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना, साथ में किसी अपने एक फ्रेंड के साथ शेयर कर देना जिसे इस वीडियो की ज़रूरत हो। धन्यवाद।